नमस्कार, मैं Dr.Hemant sharma आज आपको बताने जा रहा हूं टॉप फोर exercises जिससे आपका प्रोस्टेट सिम्टम कम हो, Enlarged Prostate symptom कम हो, बार बार पेशाब आना, पेशाब का रुकना, पेशाब में जलन होना। तो चार exercises के बारे में हम बात करेंगे। देखिए, पहली एक्सरसाइज होती है एरोबिक एक्सरसाइज। आप वॉक कीजिए, ट्रेडमिल पे चलिए, स्विमिंग कीजिए, तो इससे क्या होगा, आपके प्रोस्टेट के सिम्टम्स कम होंगे। ये बेस्ट एक्सरसाइज है, आपके हार्ट के लिए भी हेल्दी है। जब आप पानी में स्विमिंग करते हैं तो प्रेशर पड़ता है बॉडी पे, आपकी पेल्विक मसल्स पे, जो आपको हेल्प करती है रिकवर होने में। और जब आप वॉक करते हैं तो ये फर्स्ट कैटेगरी में आ गया वॉकिंग एरोबिक exercises. इसको समझिए, वॉक करना, साइकिल चलाना, ट्रेडमिल पे चलना, स्विमिंग करना, मतलब फर्स्ट जो आपका प्रोस्टेटिक सिम्टम, यूटीआई का या प्रोस्टेट कैंसर के सिम्टम्स थोड़े कम करता है। प्रोस्टेट कैंसर में भी वही प्रोस्टेट वाले सिम्टम्स आते हैं, पेशाब बार बार आना, जलन होना, कंट्रोल नहीं होना। उसके बाद सेकंड होता है कीजेल्स एक्सरसाइज। कीजेल्स एक्सरसाइज आप देख सकते हैं कैसे करते हैं। पहले कीजेल्स एक्सरसाइज करने से पहले ये आइडेंटिफाई करना होता है कौन सा मसल्स है जो कीजेल्स एक्सरसाइज को मदद करेगा और कैसे उसको ट्रेन करे ब्लैडर में। आप यूरिन करते हैं ना, यूरिन करते वक्त एक बार रोकना यूरिन को बीच में, फिर देखना कौन सा मसल उसमें सपोर्ट कर रहा है, हेल्प कर रहा है, तो उसी मसल को ज्यादा ट्रेन करना है। अब कीजेल्स एक्सरसाइज कैसे करते हैं, एक वीडियो है Kegels exercise by Dr.Hemant sharma, YouTube पे सर्च करोगे तो मिलेगा। उसमें देखो कौन कौन सी एक्सरसाइज मैंने बताई है, सही तरीके बताए हैं, सारी नहीं होगी, कुछ एक्सरसाइज आप कर सकते हैं। तो ये आपको प्रोस्टेटिक सिम्टम्स और इरेक्टाइल डिसफंक्शन भी ठीक करता है। मतलब सेक्सुअल शक्ति अगर आप में नहीं है, तनाव नहीं आता है, तो उसको भी ठीक करता है। उसके बाद योगा, योगा बहुत ही हेल्दी होता है, कोबरा पोज है, ठीक है। योगा मैं कुछ प्रोस्टेटिक, अ, सिम्टम्स कम करने का योगा का एक वीडियो डालूंगा, तो वो आप देखेंगे, उसमें मैं बताऊंगा कि कौन-कौन से योगा करने से इरेक्टाइल डिसफंक्शन ठीक होता है, प्रोस्टेटिक सिम्टम्स ठीक होते हैं। दो तीन चीज हो गई, योगा हो गया, कीजेल्स एक्सरसाइज हो गया, एरोबिक एक्सरसाइज हो गया, तीन चीजें, ठीक है। अब चौथी चीज क्या है जिससे प्रोस्टेटिक सिम्टम्स कम हो, रिड्यूस हो, तो उसके लिए रहेगा आप स्क्वाटिंग। जैसे स्क्वाटिंग करते हैं ना, हैवी वेट लिफ्टिंग एक्सरसाइज, नीचे बैठ गए फिर उठ गए, तो इसको बोलते हैं स्क्वाट। या थोड़ा हैवी वेट लिफ्ट करना, थोड़ा हैवी वेट लिफ्ट करना, शोल्डर करना, ये सब एब्डोमिनल एप्स की एक्सरसाइज करना, ठीक है, पैरों पे वेट लेके फिर ऊपर धकेलना, ये जिम का थोड़ा हैवी वेट एक्सरसाइज, ये आपको क्या करेगा, प्रोस्टेटिक मसल्स, ये जो ब्लैडर मसल्स है, इसको ट्रेन करेगा, तो आपका ब्लैडर मजबूत होगा, तो आप हेल्दी रहेंगे। अब उसके बाद क्या होता है, प्रोस्टेटिक जो साइज बढ़ गया है, क्या उसको कम किया जा सकता है? यस, किया जा सकता है। वो न्यूट्रिशन, जैसे विटामिन सी है, विटामिन डी है, अदर न्यूट्रिशन है, एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, जो आपके प्रोस्टेटिक साइज को कम करते हैं। लाइकोपीन है, ये कैंसर में भी हेल्प करता है, प्रोस्टेटिक कैंसर में, तो ये इंपॉर्टेंट हुआ डाइट, ठीक है। उसके अलावा मेडिकेशंस, कौन सी मेडिसिन हैं जो आ, आपके प्रोस्टेट साइज को श्रिंक करती हैं, वो है फाइव अल्फा रिडक्टेज इनहिबिटर। उनको लेने के तीन से छह महीने बाद प्रोस्टेट का साइज कम होने लगता है। अब धार वगैरह कमजोर आती है तो कौन सी मेडिसिन हैं, अल्फा ब्लॉकर्स आते हैं, वो हम यूज कर सकते हैं, पर खुद से नहीं। Never ever do self medication, always take expert opinion and guidance. तो वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। लास्ट में thank you, धन्यवाद, गुड बाय, नमस्कार।